रादे रादे माई मैं चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम शॉटकट सीखेंगे उन संख्याओं का स्क्वाइर निकालने के लिए जिनके एंड में 5 आता हो यानि कि जो उनका यूनिट प्लेस वाला होता है यानि इकाई का अंक जो होता है अगर वो 5 है कि संख्या का तो उसका स्क्वाइर हम फटा-फट निकाल सकते हैं बिना कल्कूलेटर के और एक सेकिंड में जब प्रैटिस कर देंगे तो एक सेकिंड में आप किसी भी नम्बर का स्क्वार निकाल सकेंगे यह संख्या के end में फाई लिखा है ठीक है तो पहले मैं आपको इसक आपकी help करने के लिए है तो इस वीडियो पर बने रहें अगर अच्छा लगे तो like करें, share करें, comment करें और चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe करें जिससे mathematics की और topics पर आपको videos मिल सकें और short tricks की भी मैं videos और बनाने वाली हूँ, वो भी आप तक पहुंच सकें और आपकी और आपके दोस्तों की help हो सकें तो चलिए start करते हैं, देखें, माल नीचे हमारे पास कोई number है जिसको मैंने a5 लिखा है, मतलब इसका last digit 5 है, बाकी यहां कोई भी number हो सकता है अब इसका square करना है, मतलब इसका इसी में ही गुणा करना है, तो जब इसका इसी में गुणा या multiply करना है, इसका square निकालना है, तो यह कैसे हमें मिलेगा, हम क्या करेंगे देखो, तो हम क्या करेंगे, 55 जब 25, तो last में तो हमें 25 ही लिखना है, ठीक हैं, अब इससे पहले क् नम्بर नहां लिखा चाहे वो 1 weakness, हमें उसके अगली संहान में गुणा करना है अगर a संहाय है तो अगली संहाय क्या होगी a क्लस 1 जैसे हमान्द 2 है तो 2 को बाद क्या लुबत है 3 । बाद कित यदे 3 में करना है यहां हमाली कि 15 15 15 की है 15 में कि Hier यहांने कि a into a plus 1 ठीक है एक ही जगे मालो है 11 तो 11 का multiply किस में करेंगे 12 में ठीक है तो a का multiply है मुसके अगली संक्यानी कि a plus 1 में करेंगे और last में लिखेंगे 25 ठीक है तो अब इस rule को हम apply करते हैं स्क्वाइर करने के लिए तो देखिए जैसे नेक्स नंबर आपके पास यहां दिया हुआ है 25 इंटु 25 तो हम क्या करेंगे टू का गुणा किस में करेंगे इसके अगले नंबर 3 में तो 2 3 जा तो 6 हो गया 5 5 25 ठीक है ऐसे 3 35 का स्क्वाइर करना है तो हम क्या करेंगे 3 का multiply 4 में करेंगे तो 3 4 जा 12 और फिर 25 फिर 45 का स्क्वाइर करना है तो 4 का multiply करेंगे 5 में 45 जा 20 तो 2025 फिर 55 का स्कूरे करना है تو 5 x 6 तो 3 0 2 5 25 ऐसे ही आगे देखते हैं 75 का स्कूरे करना है तो 7 का multiplier 8 में करेंगे यह तो 7-8 जा 56 और फिर 25 ,बिखना सबी का स्कूर허 गया ठीक है आगे देखते है देखें 95 का स्कूरर करना है तो 9 000 में करते हैं तो कितने आता 90 तो 9025 इस तरीके से और आगे चलते हैं अब तो हमारे पास है 155 का स्कौर करना है हमें तो 11 का हम multiply करेंगे 12 में तो 11 का मल्टिप्लाय करते हैं तो कितना आता है 132 और फिर इसके 25 अब आप सोच रहोंगे मैंने फटा-फट से कैसे लिख दिया इसकी भी ट्रिक होती है तो मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगे जिसमें कि आप किसी भी नंबर का multiply कर सकते हैं easily ओके आगे चलते हैं अब हम 12 का 125 का हम square करना है हमें तो 12 का multiply करेंगे हम 13 में तो इससे हमें मिलेगा 1, 5, 6 and 2, 5 ओके फिर 205 का square करना है हमें तो 20 का multiply हम करेंगे 21 में यानि कि 20 into 21 तो यह आ जाएगा आपका 420 और फिर 25 ओके तो इस तरह से हम square कर सकते हैं अच्छा मैं एक number all ले लेती हूँ जो मैंने इस में भी नहीं लिखा है जिससे माली जिए 4 digits का यह number होगा 3005 का ही अगर मुझे square करना है तो क्या करेंगे 300 का गुणा किस में करेंगे 301 में तो जब 300 का गुणा 301 में आप करेंगे तो आपको मिलेगा 90300 और फिर लास्ट में 25 तो लोग हैरान हो जाएंगे देखकर कि कि आपने फटाफ़ डिसका square कैसे कर लिया तो आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और इसके बाद एक चीज़ और कहें कि यह मैंने कुछ आपके लिए numbers लेकि हैं आपको 65 85 और 105 का square करना है खुद करके देखिएगा इस ट्रिक को अपलाई करके और कमेंट बॉक्स में लिखके बताईएगा कि आपका अंसर किया आ रहा है तो आपको वीडियो जैसा लगे कमेंट करके बताएं और फिर से मैं आपसे कहूंगी कि आप लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे मुझे मो झाल